इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड एफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. ब्रजोएस और टैबलेट एपिलेपसी में दौरे, यानि की फिट्स के इलाज के लिए इस्तिमाल की जाने वाली एक एंटी एपिलेप्टिक दवा है. इसे अकेले या अन्य दवाओं के साथ इस्तिमाल किया जा सकता है. जब तक आप इसे लेना जारी रखते हैं, तब तक यह दौरों को रोकने में मदद करता है. ब्रिजोएसो टेबलेट मस्तिष्क में असामान्य इलेक्ट्रिकल गतिविधी को संदमित करता है. आप इसे नियमित रूप से खाने के साथ या बिना खाय ले सकते हैं. लेकिन सबसे अधिक लाप प्राप्ट करने के लिए प्रतीक दिन इसे एक ही समय पर लेने की कोशिश करें. डोज और कितनी बार आपको इसे लेने की जरूरत है यह आपके डॉक्टर द्वारा बताये जाएंगे ताकि आपको अपने दोरों को नियंतरत करने के लिए सही मात्रा मिल सके. इसे धीरे धीरे बढ़ाया जा सकता है. आमतोर पर लंबी अवधी के इलाज के रूप म डियो जब तक आपका डॉक्टर न कहे तब तक इस दवा का सेवन बंद न करें. ऐसा इसलिए है क्योंकि दवा अचानक बंद कर देने से आपके दौरों की स्थिती और अधिक बिगर सकती है. Some common side effects of this medicine include dizziness, headache, nausea, and vomiting. You may also experience behavioral changes, aggressive behavior, irritation, agitation, etc. Side effects are more common during the first few weeks and usually lessen as your body gets used to the medicine. इन में से अधिकांच side effects के लिए किसी भी चिकित्सकिये सहायता की आवश्यक्ता नहीं होती है, लेकिन इन में से कुछ गंभीर हो सकते हैं. इस दवा से इलाज कराने वाले कुछ लोगों को खुद को नुकसान पहुँचाने या मारने के विचार आए हैं. अगर आपके मूड में खराब बदलाव आ रहा हो तो अपने डॉक्टर से बात करें. इसे लेने से पहले, अगर आपको लिवर या किडनी से समबंधित कोई समस्या, डिप्रेशन है या आत्महत्या के ख्याल आते हैं, या आप गर्भवती हैं, गर्भधारन करने की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं, तो आपको अपने डॉक्टर को इसके बारे करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद